आज इस personality के हम बात करेंगे इन्होंने negative roles को बहुत ही खूपसूर्ती से निभाया है साथ और सतर के दशक में जहां प्रान और जीवन जैसे गैंस्टर्स और विलिन्स चलते थे वहीं पर इन्होंने अपनी एक अलग पहचान बनाई है अपनी acting के दम पर और अपनी आवास के दम पर अमरीश पूरी सहब में इनकी बहुत कुछ जलक नसर आती थी बात करेंगे सक्तार और अस्सी के popular villain, henchman, अगनीपत के दिनकर राव और वियार चोपडा की महाभारत के कंस यानि की रविंदर कपूर उर्फ गोगा कपूर गोगा कपूर की लाइफ से जुड़ी वो बाते में आपको बताऊंगी जो अपने शायद ही सुनी होंगी कब गोगा कपूर आए बॉलिवूड इंडस्ट्री में क्यों इनका नाम पड़ा रविंदर से गोगा कपूर और कैसे जो गोगा कपूर फिल्मों में हीरो को हीरो बनाने के लिए मर जाता था कैसे असल जिंदगी में हुई उनकी डैथ गोगा कपूर का जन्म गुजरन वाला में हुआ था जो कि पार्टिशन के बाद पाकिस्तान का हिस्सा रहा गोगा कपूर को थेटर से बहुत प्यार था यही कारण है कि इंडस्ट्री में आने से पहले वो प्लेस किया करते थे और जादतर प्लेस इंग्लिश लैंग्विज के ही हुआ करते थे कई बार तो गोगा कपूर ने अमिता बच्चन के साथ भी कई प्लेस किये हैं लेकिन अमिता बच्चन को ब्रेक जल्दी मिल गया वही गोगा कपूर को इंडस्ट्री में पहचान थोड़ी लेट मिली 1971 में एक फिल्म आई थी जल्वा जहांसे गोगा कपूर को बॉलिवुड इंडस्ट्री में चांस मिला इसके बाद गोगा कपूर ने कुछ दूसरी लैंग्विजिस के फिल्म में भी की बाद में एक टाइम आया जब गोगा कपूर को पहचान मिले 1973 की फिल्म एक कुवारा एक कुवारी इसी साल एक और फिल्म आई थी जिसने बॉलिवुड इंडस्ट्री को दिया था एक बहुत बड़ा सूपर स्टार आमिताब बच्चन के रूप में जी हां जंजीर फिल्म जहां आमिताब इस फिल्म के सूपरस्टार बने वहीं इस फिल्म से इंडस्ट्री को मिला एक नया विलिन गोगा कपूर के रूप में यह वो दोर था जब बॉलिवोड में काफी गैंगस्टर फिल्में बना करती थी और बॉलिवोड की जो गैंगस्टर फिल्में हैं उनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है कि हीरो अकेला होता है और उदर जो डॉन होता है उसके कई सारे आदमी होते हैं तो डॉन के कई सारे वहीं गोगा कपूर को नेगिटिव रोल्स में स्टार बनाया है। इसके अलाबा मनमोहन देसाई की जाधतर फिल्मों का हिस्सा गोगा कपूर हमेशा रहते थे। बात करें अगर लेट सेविंटीज की और एटीज की तो गोगा कपूर ने अपने करियर की टॉप और दमदार परफॉर्मेंस इसी दौरान दी थी। उन्होंने एक के बाद एक सूपर हिट फिल्मों में काम किया। मुकदर का सिकंदर, मिस्टर नटवरलाल, शान, दोस्ताना, याराना, लावरीस, सत्ते पे सत्ता, कूली, शक्ती, बेताब, सागर, मर्थ। ये वो सभी फिल्में थी ये उस टाइम की सबसे जादा पॉपिलर फिल्में थी और आज की डेट में ये सभी फिल्में बॉल्ली वोड की क्लासिक और using फिल्मों में मानी जाती है और इन सभी फिल्मों में गोगा कपूर ने अपनी दमदार performance दी थी गोगा कपूर के आवाज एकदम बेसी थी और इस बेसी आवाज में जब भी वो कुछ सीरियस होकर कहते थे तो वाकई में डड़ लग जाता था और वाकई में लगता था कि ये आवास तो एक डॉन और एक विलिन की ही हो सकती है इनफाक्ट गोगा कपूर ने आगे चलकर आमिर खान के साथ कयामत से कयामत तक में भी काम किया इस फिल्म में भी उनकी रोल को काफी सराहा गया था और इस फिल्म में उनका जो रोल था वो बाकी फिल्मों से थोड़ा सा अलग था इसके अलावा वो सल्मान खान के साथ पत्थर के फूल में भी नज़र आये थे और इस फिल्म में भी उनकी एक एहम भूमी का नज़र आये थी कहा जाता है कि गोगा कपूर ने देर्सो से भी ज़ादा हिंदी फिल्मों में काम किया है इसके अलावा इन्होंने मलियालम फिल में और बाकी रिजनल लैंविजिस में भी काम किया है गोगा कपूर इस इंडस्ट्री में 2005 तक अक्टिव थे उसके बाद 2011 आते आते उम्र से रिलेटेड उन्हें बिमारिया होने लगी गोगा कपूर ने 70 की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कहा 6 महीने से वो बिमार चल रहे थे जिसके तहट उन्होंने 2011 में अपनी आखरी सांस ली गोगा कपूर अपने पीछे छोड़ गए हैं अपनी एक वाइफ जिसका नाम है शांती कपूर इसके अलावा उनकी तीन बेटिया है एक पायल जो के खुद एक आक्ट्रिस है इसके अलावा शैली और सोनू ये दो और बेटिया है गोगा कपूर अब इस दुनिया में नहीं है लेकिन जब भी इस इंडस्ट्री की 70 और 80 के दशक की फिल्मों की बात होगी गैंक्स्टर फिल्मों की बात होगी और डॉन के गैंग की बात होगी तो उसमें में आदमी के रूप में गोगा कपूर को हमेशा याद किया जाएगा उनका नाम हमेशा लिया जाएगा वो अपनी यादों के रूप में छोड़ गए हैं अपनी वो कल्ट क्लासिक फिल्में जिसमें उन्होंने अपनी दमदार परफॉर्मेंस और जबरदस्त आवास के साथ परफॉर्मेंस दी थी आज की डेट में इस तरह के विलिन्स वाकई में बड़ी मुश्किल से मिलते हैं जो इस तरह से केरेक्टर में गुज जाते हो गोगा कपूर की कौन सी फिल्म और उनका कौन सा केरेक्टर आपको सबसे ज़दा प्रभावित करता है कॉमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें कब क्यों और कैसे में आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे बॉलिवुट के एक और स्टोरी के साथ लाइक करें हमारा फेस्बुक पेच बॉलिवुट ठिकाना फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल बॉलिवुट ठिकाना